दोस्तों, अप्रेंटिसशिप के लिए सबसे बड़ी यह समस्या है कि gm_Power कब लागू होगा। बहुत से अप्रेंटिसशिप कैंडिडेट परेशान है कि सर gm_Power कब लागू होगा, इसके बारे में बताइए। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि gm_Power कब लागू होगा। दोस्तों, gm_Power को लेकर के railway का जवाब आया है कि हम इस पर मंथन कर रहे हैं और इस पर हम कमेटी बनाए हैं, पूरी जांच आने के बाद हम gm_Power लागू करेंगे। शिव गोपाल मिश्रा जी ने पीएनए मीटिंग में यह बात उठाया था कि रेलवे अप्रेंटिसशिप को gm_Power के माध्यम से डायरेक्ट भर्ती आप करिए ताकि जल्द से जल्द सभी अप्रेंटिसशिप को रोजगार मिले। और समय समय पर अप्रेंटिसशिप एसोसिएशन के द्वारा भी gm_Power के लिए ट्विटर अभियान चलाया जाता है। शिव गोपाल मिश्रा जी से मिला जाता है कि जल्द से जल्द अप्रेंटिसशिप वालों के लिए gm_Power लागू किया जाए। दोस्तों, gm_Power का मतलब है कि आपका जो एनएससी सर्टिफिकेट है उसका 100% मार्क्स से के आधार पर अप्रेंटिसशिप का सिलेक्शन किया जाए। इसी के आधार पर gm_Power के माध्यम से भर्ती होगा। दोस्तों, railway में बहुत सा अन्य को भी आरक्षण दिया गया है, जैसे कि अग्निवीर को railway group D में 10% का आरक्षण दिया गया है, पीडब्ल्यूडी को भी 4% का आरक्षण दिया गया है। तो ऐसे में अप्रेंटिसशिप एसोसिएशन यह मांग कर रही है कि अगर gm_Power लागू होने में विलंब होता है तो हमको जो एनएससी सर्टिफिकेट है उसका 100% मार्क्स लेकर के आप हमें ग्रुप डी में 50% का आरक्षण दीजिए। दोस्तों, अभी CCA वाले को 20% का आरक्षण मिलता है। तो अप्रेंटिसशिप के अध्यक्ष चंदन पासवान जी ने बोला कि हमको 50% का आरक्षण दे करके जितने भी अप्रेंटिसशिप बचे हुए हैं सभी का सिलेक्शन करिए। तो दोस्तों, railway के द्वारा इस पर विचार चल रही है और railway के जो महामंत्री AIRF के महामंत्री माननीय शिव गोपाल मिश्रा जी भी रेल मंत्री जी से मिल रहे हैं, चर्चा परिचर्चा कर रहे हैं कि जल्द से जल्द अप्रेंटिसशिप को रोजगार दिया जाए, gm_Power जल्द से जल्द लागू किया जाए। आशीष मिश्रा जी ने भी बहुतों बार शिव गोपाल मिश्रा जी से मिले हैं कि gm_Power सल जल्द से जल्द बहाल करिए। तो दोस्तों, अगली बार जब पीएनए मीटिंग होगा तो उस पीएनए मीटिंग में शिव गोपाल मिश्रा सर को gm_Power को लेकर के एक बड़ी अपडेट बताया जाएगा कि gm power कब लागू होगा। तो दोस्तों, महामंत्री शिव गोपाल मिश्रा जी रेलवे बोर्ड के जो चेयरमैन है उनसे भी बात किए हैं कि जल्द से जल्द अप्रेंटिसशिप को रोजगार दिया जाए। जो जमालपुर कारखाने में अप्रेंटिसशिप को अस्थायी तौर पर भर्ती का एक आदेश निकला था, उसका अप्रेंटिसशिप एसोसिएशन के अध्यक्ष चंदन पासवान जी विरोध किया है और डायरेक्ट भर्ती दिया जाए gm power के माध्यम से, वह चंदन पासवान जी ने ऐसा मांग किया है। तो दोस्तों देखिए, आने वाले समय में जब पीएनए मीटिंग होगा रेलवे बोर्ड में, जिनको हम जेसीएम भी कहते हैं, ज्वाइंट सेक्रेटरी मीटिंग, जिसमें यूनियन के पदाधिकारी रहते हैं और रेलवे बोर्ड के मेंबर आते हैं, तो उसी मीटिंग में gm power को लेकर के फिर से चर्चा होगा और बहुत जल्द सभी अप्रेंटिसशिप को gm power दिया जाएगा। तो दोस्तों यही अपडेट था कि gm power कब लागू होगा, आप लोगों को मैंने इस वीडियो में बताया। तो सभी अप्रेंटिसशिप के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, बहुत जल्द gm power लागू होगा। महामंत्री शिव गोपाल मिश्रा जी इस पर ध्यान दिए हुए हैं और पूरी तरह से प्रयास कर रहे हैं कि जल्द से जल्द अप्रेंटिसशिप का समायोजन रेलवे में gm power के माध्यम से किया जाए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगली बार जो भी अपडेट आएगा वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।